हलो एवरिबन तो दोस्तों सर्दियों में गर्मा गर्म चांड वाला एक कप कैपेचिनो कॉफी वो भी दुकान जैसा घर्में मिल जाए तो कैसा लगेगा आपको तो चलिए बिला इलेक्ट्रिक बिटर या कॉफी मेशन के कैसे बनाए दिखाती हो आपको पहले एक मग में लेंगे 2 टीस्पून इंस्टन कॉफी उसमें डालेंगे करिबन 6 टीस्पून शुगर यानी चीनी अब हम इन दोनों चीजे अच्छे से मिलाएंगे अब अपने टेस्ट के हिसाब से शुगर को कम या ज्यादा कर सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून गरम पानी और इसको हमें लगातार चलाना है दो से तीन मिनित तक अभी इसका कलर डर्क है पर जब आप इसको कंटिनुवसली चलाएंगे तो इसका कलर धीरे धीरे लाइट होता जाएगा और बिल्कुल फोम जैसा क्रीमी टेक्स्च मैं इसमें बाम पानी मैं इसमें एड कर रही हो एगं बीट केरेंगे एक से दो मिनिट तक आप देख सकते हैं इसका कलर भी हो गया है और फोम की तरह हैं फ्लाफी और ख्रीमी भी हो गया है अब एक दूसरा कॉफी मग ले लेंगे और जो कॉफी का क्रीमी फ्लाफी मिंक्स्चेर तयार किया था उसको पूरा का पूरा डाल देंगे कॉफी मग में नेक्स्ट हम इसमें एट करेंगे एक काप गरम दूद। दूद को भी मैंने अच्छे से गरम कर लिया था और चमक से इसको मिंक्स करेंगे जब तक इसमें से जापना निकला है और डेकरेशन के लिए आप उपर से चुटकी भर कोकॉआ पाउडर या चोकलिट पाउडर स्प पिच्चुनो कॉफी एट हो मिलते हैं और एक नेड़ी सिपी के साथ तब तक के लिए बाँ बाई